कर्नाटक के तेज गेंदबाज प्रसिद्ध कृष्णा, जिन्हें इसी साल सर्जरी हुई थी, उन्हें दलीप ट्रॉफी के शुरुआती मैच से बाहर कर दिया गया है। यह उनकी चोट के कारण थी जिससे वह ठीक नहीं हो पाए हैं। ICC ने लॉर्ड्स में खेलेंगे 2025 WTC फाइनल। England ने अपने 2025 क्रिकेट सीजन का प्रोग्राम घोषित कर दिया है। England का मुख्य टेस्ट सीजन इसी फाइनल से शुरू होगा। यहां तक कि टीम इंडिया खेलेगी फाइनल। भारत में इस आयोजन की चर्चा शुरू हो चुकी है। ICC T twenty world cup 2024 के खिताब जीतने वाले राहुल द्रविड़ जल्द ही Rajasthan रॉयल्स के साथ जुड़ सकते हैं और टीम के हेड कोच बन सकते हैं। राहुल ने पहले भी राजस्थान की टीम की कप्तानी की थी और उन्होंने टीम के लिए काम किया है। दो मुकाबलों की टेस्ट सीरीज के समापन के बाद ICC ने नई टेस्ट रैंकिंग जारी की है, जिसमें पाकिस्तानी टीम की हार के साथ साथ स्टार बल्लेबाज बाबर आजम की रैंकिंग में भी बड़ा झटका लगा है। बाबर अब टॉप 10 से बाहर हो गए हैं। हालांकि उनके साथी मोहम्मद रिजवान ने टॉप 10 में अपनी जगह बना ली है। बांग्लादेश के खिलाफ हार के बाद पाकिस्तान की टेस्ट रैंकिंग में गिरावट हुई है। पाकिस्तान अब आठवें स्थान पर है, जो उसके टेस्ट क्रिकेट इतिहास की सबसे खराब रैंकिंग है। इस गिरावट से श्रीलंका और वेस्टइंडीज को फायदा हुआ है। दलीप ट्रॉफी 2024 की शुरुआत 5 सितंबर गुरुवार से होने वाली है और श्रेयस अय्यर की कप्तानी वाली टीम डी में खेलने वाले Ishan Kishan दलीप ट्रॉफी के पहले मैच में शामिल नहीं होंगे। इंडियन प्रीमियर लीग आईपीएल 2025 के मेगा ऑक्शन से पहले सबसे ज्यादा चर्चा में रहने वाले खिलाड़ी रोहित शर्मा ने पिछले सीजन में हुए कप्तानी विवाद के बाद अपनी टीम तय की है। नीता अंबानी की फ्रेंचाइजी ने रोहित को रिटेन करने का निर्णय लिया है और रोहित ने भी मुंबई इंडियंस के साथ ही बने रहने का मन बना लिया है। सनराइजर्स हैदराबाद के ऑलराउंडर अभिषेक शर्मा के जन्मदिन पर उन्हें पूर्व भारतीय महान ऑलराउंडर युवराज सिंह ने बधाई दी। युवराज ने अपने सोशल मीडिया पर अभिषेक के साथ की कई तस्वीरें और वीडियो को मिलाकर एक विशेष वीडियो संदेश बनाया और इसे इंस्टाग्राम पर शेयर किया। युवराज और अभिषेक के बीच बड़ी दोस्ती है और युवराज उन्हें प्यार से सर अभिषेक कहते हैं।
मुंबई इंडियंस ने पुष्टि की है कि Suryakumar यादव आईपीएल 2025 के लिए फ्रेंचाइजी के साथ जुड़े रहेंगे। Hardik Pandya के कप्तानी को लेकर अटकलें चल रही हैं। ऑस्ट्रेलियाई टीम के star off spinner Nathan Lyon ने ICC विश्व टेस्ट चैंपियनशिप WTC के फाइनल को और बेहतर बनाने के लिए एक सुझाव दिया है। लियोन का सुझाव है कि WTC फाइनल के लिए तीन मैचों की सीरीज होनी चाहिए, जिससे विजेता का फैसला अधिक निष्पक्ष और संतुलित तरीके से हो सकेगा। उन्होंने यह भी कहा कि सीरीज का एक मैच England में, दूसरा भारत में और तीसरा ऑस्ट्रेलिया में होना चाहिए।